दोस्तों अपने स्मार्टफोन के कैमेरा में या कोई और डीसलर कैमेरा में एक आप्शन देखाऊँगा OIS का या फिर EIS का तो अगर आप नहीं जानते कि आखिर ये OIS और EIS होता क्या है तो आज ये वीडियो आप अंतक जरूर देखते रहेगा क्योंकि मैं आज आपको बता दोस्तों OIS का मतलब होता है Optical Image Stabilization और EIS होता है Electronic Image Stabilization अब Image Stabilization का मतलब क्या होता है कि जब मैं वीडियो ले रहा हूं तो मानलो मेरा हाथ ऐसे उपर नीचे होता है तो यहां पे OIS और EIS का मदद करते कि मेरा बहुत शेकी वीडियो आएगा तो वही वह वीडियो के एक कैमेरा होता है वहन नर्मल के मौन होता है वहां उलगिना रहता है दो इसे क्या होते है कि मेरा हांओ अगर उपर जाएगा तो इसे मेरा है साथ लोग वीडियो विडियो 413 मेरड है तो के तुम रिखे ऑपने रहता है और यह हमनों वेदी नहीं होता बहुत बारिक जहर तो बहुत खराब वीडियो तो उसी वीडियो को स्मूथ लेने में मदद करते हैं और फोटोस को भी फोटोस बलर ना है उसमें मदद करते हैं और दूस्तों वाइस जो है वह एक हार्डवेर फीचर है क्योंकि आपको एक फ्लोटिंग कैमेरा वाला लेंस चाहिए या कैमेरा तो वह एक हार्डवेर फीचर आप उसको सॉफ्टर अप्डेट के थू नहीं डाल सकते हैं अगर आपके स्मार्टफोन या कैमेरा के मैनुफेक्चरर ने फोन बनाते समय अगर आपको ऊप्शन मेलेगा वरना बाद में ऐसा नहीं कर सकते कि सॉफ्टर अप्डेट के थू अब दे देंगे तो यह पॉसिबल नहीं है दोस्तो अब हम बात करते हैं यह इसकी तो यहां पर क्या होता है कि आप जब वीडियो लेते हो तो आपका कैमेरा वीडियो को थोड़ा सा क्रॉप कर देगा कुछ 10 पर इतना क्रॉप कर देगा तो इससे कि अगर मेरा हाथ नीच अब दोस्तों यहां पर नीचे होता है तो वो स्टेबल कर देगा लेकिन अधाय बाई वह नहीं कर पाएंगा और फोर एक्षिस में चारों तरफ देजाएगा मेरा तो इस वह क्या होता है और इन दोनों में कितना फरक होता है तो बस दूस्ता आज के लिए इतना ही था अगर अगर आपके वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे अभी के भी लाइक कर दीजिए और अपने दूसरे के शेयर करना मत बूलना क्योंकि आपके लिए बहुत सारी फीचर में एसी टेक वीडियो जाने वाली है और अगर आप उन्हें मिस नहीं करना चाहते तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लिजएगा और दोस्तों अब मैं में में आप से मेरे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई